Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे यहाँ पे HOTS के क्वेश्चंस को। और यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन कहता है, if the circumference of a circle with radius 3.5 centimetre and centre O is 22 centimetre. तो ये हमारा सरकमफ्रेंस दिया हुआ है। सरकमफ्रेंस करने का मतलब हो रहा है बाउंड्री लेंथ, यानी कि आप यहाँ से चलना स्टार्ट करें और फिर से आप यहाँ पे पहुँचे, तो ये जो डिस्टेंस आप ट्रेवल करेंगे, जो डिस्टेंस आप कवर करेंगे, वो क्या कहलाता है, हमारा सरकमफ्रेंस कहलाता है। ठीक है, तो सरकमफ्रेंस यहाँ पे हमारा दिया हुआ है सर्कल का कितना, 22 सेंटीमीटर, और यहाँ पे रेडियस कितना दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है 3.5 सेंटीमीटर। ये हमारा रेडियस है। सेंटर से हमारा जो सरकमफ्रेंस का जो यहाँ पे डिस्टेंस है वो हमारा क्या कहलाता है, रेडियस कहलाता है। अब हम लोग को निकालना क्या है, कहते हैं find the perimeter of the quarter of the circle. तो ये जो हमारा यहाँ पे क्वार्टर बन रहा है, ये देखिए, हाँ ना, क्वार्टर कहने का मतलब एक सर्कल का फोर्थ पार्ट। ये हमारा सर्कल है, इसको हमने क्या किया, फोर पार्ट में डिवाइड कर दिया। तो जब फोर पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया तो एक पार्ट जो बन रहा है इसका हमको पेरीमीटर निकालना है। पेरीमीटर यानी बाउंड्री लेंथ, तो यहाँ से ये लेंथ प्लस ये लेंथ और ये ए लेंथ हमको निकालना पड़ेगा। तो ये देखिए, ये हमारा कितना है, 3.5 रेडियस है। ये हमारा क्या है, 3.5 रेडियस है। ये लेंथ हमको यहाँ पे निकालना पड़ेगा। और ये क्या होगा, तो जो सरकमफ्रेंस है उसका फोर्थ पार्ट होगा। ठीक है, तो चूँकि सरकमफ्रेंस को हम फोर से डिवाइड कर लेंगे तो हमारा ये लेंथ निकल जाएगा। इसको हम ऐड कर लेंगे, हमारा पेरीमीटर आ जाएगा। तो आइए हम लोग यहाँ पे बना लें। ये हमारा रेडियस कितना है, 3.5 सेंटीमीटर हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं, 3.5 सेंटीमीटर। सरकमफ्रेंस हमारा यहाँ पे 22 सेंटीमीटर लिखेंगे। अब लिखेंगे so perimeter of the quarter, ये हमारा जो पेरीमीटर होगा ये क्या होगा, तो यहाँ पे हमारे पास रेडियस है तो रेडियस हम टू टाइम्स लेंगे। ये देखिए, ये हमारा 3.5 सेंटीमीटर, फिर से हमारा ये 3.5 सेंटीमीटर इधर से आएगा, 3.5 सेंटीमीटर प्लस किए और हम यहाँ पे प्लस करेंगे। ये जो हमारा बाउंड्री लेंथ है सरकमफ्रेंस, इसको हम फोर पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा यही लेना है, है ना, ये लेंथ लेना है। क्योंकि पेरीमीटर तो हमको इतना ही का चाहिए ना, तो ये लेंथ हमको चाहिए। तो जो हमारा यहाँ पे 22 है इसको हम क्या करेंगे, 4 से डिवाइड करेंगे। तो 4 से डिवाइड करेंगे, अब इसको हम ऐड कर लेंगे तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा आंसर। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। 3.5 3.5 ये हमारा 7.0 हो रहा है और यहाँ पे हम 4 से डिवाइड कर लेंगे तो 4 5 जा 20 हो गया, 2 हमारा यहाँ पे रह जाता है। तो अभी ना हम यहाँ पे डेसिमल अगर पुट कर लें तो फिर से 20 हो जाएगा। तो इसका मतलब हो गया कि 4 5 जा 20, तो कुल मिला के हमारा यहाँ पे 5.5 आ गया। अभी हम इसको क्या करते हैं, ऐड कर लेते हैं। अब यहाँ पे कैसे हमने डिवाइड किया, तो 4 5 जा आपका यहाँ पे 20 माइनस कीजिए, आपको यहाँ पे 2 मिलेगा, ये क्रॉस यहाँ पे डेसिमल रखेंगे, यहाँ पे 0 आ जाएगा। 4 से 5 से आप इसको कर लिए तो आपको क्या आ गया, 20, ये आपका कैंसिल आउट हो गया। तो अभी इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये फाइव और फाइव हमारा फाइव और जीरो ऐड होकर के हमारे पास फाइव हो गया, और यहाँ पे फाइव और सेवन हमारा ऐड होकर के ट्वेल्व आ गया, तो हमारा कितना आ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये हम लोगों का बन जाता है आंसर। क्लियर। ऐड करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं ना, जो हमारा सेवन पॉइंट जीरो है इसमें हमको ऐड करना है फाइव पॉइंट फाइव, तो ध्यान रखिएगा ये डेसिमल के सामने हमारा डेसिमल रहता है, ठीक है। और यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव हमने रख दिया, सिंपली ऐड कर लीजिए फाइव फाइव, ये zero five five seven five twelve आ गया, तो ये हमारा कितना आता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव आता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड भी हमारे पास आसानी है, कहता है a wire is in the shape of a square of side four centimetre. जो वायर है उसका साइड, जो वायर है वो किस के रूप में है, तो स्क्वायर शेप में है, और स्क्वायर शेप में उसका साइड कितना है four centimetre, which is bend to form a circle. इसको बेंड कर दिया गया है और क्या बना दिया गया है, सर्कल बना दिया गया है। कहता है what will be the circumference of the circle. तो यहाँ पे हमारा वायर किस रूप में है, स्क्वायर शेप में, तो आइए हम यहाँ पे बना लेते हैं। तो मान के चलते हैं कि हमारा वायर है सरकम स्क्वायर शेप में है और इसका साइड कितना दिया हुआ है यहाँ पे, तो फोर सेंटीमीटर दे रखा है। अब इसको ना बेंड करके किसमें बना दिया गया है, तो सर्कल में बना दिया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, सर्कल रूप में बना दिया गया है। ओके, तो अभी ना हम लोग को यहाँ पे क्या निकालना है कि जो सर्कल में आया है इसका बाउंड्री लेंथ यानी कि सरकमफ्रेंस क्या होगा सर्कल का, ये बाउंड्री लेंथ क्या होगा। तो जो वायर है इसी को बनाया गया है, तो वायर की जो लंबाई होगी, वायर की जो लंबाई होगी, ठीक है, वही ना हमारा यहाँ पे सर्कल का सरकमफ्रेंस होगा, क्योंकि वायर को ही तो यहाँ पे बेंड करके बनाया गया है सर्कल, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, ये जो वायर है इसकी लेंथ को निकाल लेते हैं। अब वायर का लेंथ कैसे निकाल सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे साइड दिया हुआ है फोर सेंटीमीटर, तो इसका मतलब जितने भी साइड है सबके सब फोर सेंटीमीटर हो गए, क्यों, चूँकि ये स्क्वायर शेप का है। तो four plus four plus four plus four हमारा कितना हो गया सिक्सटीन। तो यहाँ पे जो सरकमफ्रेंस है वो हमारा कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। क्लियर। तो आइए इसको हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पे लिखेंगे साइड ऑफ द स्क्वायर, ये हमारा कितना है four centimetre. So perimeter of the square ये हमारा हो जाएगा फोर इंटू साइड यानी कि फोर ए, तो फोर लिखें और ए का वैल्यू फोर सेंटीमीटर, तो फोर सेंटीमीटर हमारा कितना हो गया यहाँ पे सिक्सटीन सेंटीमीटर, राइट। ये तो हमारा निकल गया, ये जो पेरीमीटर है हमारा स्क्वायर का वो निकल गया। तो जो पेरीमीटर हमको निकल गया वही तो हमारा लेंथ होगा वायर का, और यही हमारा यहाँ पे चेंज होकर आ रहा है सर्कल में, तो सर्कल का भी सरकमफ्रेंस हमारा सेम होगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं, therefore circumference of the circle equal to perimeter of the square. अब यहाँ पे पेरीमीटर क्या स्क्वायर का आया है, तो सिक्सटीन सेंटीमीटर आया है, तो ये हमारा हो गया आंसर।